नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों हम बात करेंगे tula rashi वाले जातकों के लिए 9 जुलाई गुरुवार का दिन कैसा रहेगा, व्यापार व्यवसाय करियर लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही इस दौरान बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के साथ साथ किए जाने वाले महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में आपको बताएंगे। किस प्रकार के कार्यों को करना आपके लिए शुभ साबित होगा, किस प्रकार से समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं, आपके दैनिक दिनचर्या में किस प्रकार से आपके ग्रह नक्षत्र परिवर्तन करने वाले हैं, आपके ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या रहने वाली है और आपके करियर, आपके वैवाहिक जीवन, आपके प्रेम जीवन, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में। इसके साथ ही आपको बताएंगे कि आपने जो कर्ज ले रखा है, जो लोन ले रखा है, जो उधार ले रखा है, वह किस प्रकार से और कब तक आप दूर कर सकते हैं, कब तक उन चीज़ों से आप छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। इसी बीच आपके जीवन में जो भी समस्याएं चल रही हैं, पारिवारिक क्लेश या फिर आपसी मतभेद, माता पिता के साथ आपके बाहरी क्लेश किस प्रकार से दूर हो सकते हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकें। उससे पहले माता रानी के सच्चे भक्तों से हमारी विनती है कि आप कमेंट बॉक्स में जय माता दी, माता रानी का जयकारा अवश्य लिखें, माता रानी का जयकारा अवश्य लगाएं। माता रानी आज के दिन tula rashi वाले जातकों को चार बड़े महत्वपूर्ण संकेत प्रदान करने वाली हैं, जिनके कारण tula rashi वाले जातकों के जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में काफी बड़ा परिवर्तन होगा, काफी बड़ी खुशखबरी भी प्राप्त कर सकते हैं, जिनके कारण tula rashi वाले जातकों के हर एक दुख तकलीफों से उनको अवश्य ही छुटकारा प्राप्त होंगी। यह वीडियो tula rashi वाले जातकों के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट, बेहद ही खास और बेहद ही महत्वपूर्ण रहेगा, इसलिए वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आपको सारी जानकारियां प्राप्त हो सकें और आप आने वाले दिनों को और भी ज़्यादा बेहतर, बेहतरीन बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि यह tula rashi वाले जातकों के लिए आज का दिन काफ़ी उत्तम बना रहेगा। आपके सुख साधनों के स्तर में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने जीवन में काफ़ी सफलता को प्राप्त कर सकते हैं और अपने सुख साधनों के स्तर में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके प्रयास आपको फल देंगे, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा तथा आप अपने सुख साधनों में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आप नए साझेदारी में नए व्यावसायिक योजनाओं को पूरा कर सकते हैं तथा नए एसोसिएशन या नए बिजनेस में प्रवेश कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। आपका सामाजिक दायरा आज के दिन बढ़ने वाला है और आप महत्वपूर्ण कनेक्शन भी स्थापित कर पाएंगे। आपके उपन्यास, आपके विचार, आपके जीवन शैली में और कार्यशैली में काफ़ी ज़्यादा मौजूदगी शामिल कर सकते हैं और आपके ना हो सकते हैं। वित्तीय स्थितियों में आपका सुधार अवश्य होंगे, लेकिन आपको सावधानी से सोचने के बाद ही नई संपत्तियों में निवेश करने की जरूरत रहेगी। आप आध्यात्मिक गतिविधियों की ओर आकर्षित हो सकते हैं और इसी दिशा में बच्चे भी काफ़ी अच्छा अनुभव कर सकते हैं। आपको आपके दैनिक दिनचर्या में अनेक सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी। आज आपको कई वित्तीय फायदे भी हो सकते हैं। आप असीम दौलत के मालिक बन सकते हैं। आय के नए स्रोत आप स्थापित कर सकते हैं। आपको पैसे कमाने के नए मौके भी प्राप्त होंगे। आपके आय के सुख साधनों में बढ़ोतरी होंगी। व्यावसायिक संदर्भ में आपका समय, आपका वक्त काफी अच्छा रहेगा। परिणाम आपके पक्ष में बने रहेंगे। आपके निजी जिंदगी में भी सब कुछ बढ़िया रहेगा। परिवार और जीवन साथी का सहयोग आपको अवश्य ही प्राप्त होने वाला है। मित्रों, tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप अपने भाई बहन के साथ विवाद न करें। भाई बहनों के साथ आपको तालमेल बिठाने की विशेष जरूरत रहेगी, अन्यथा खामखा आप किसी बड़ी मुसीबतों में फंस सकते हैं। ऐसे में आप लोगों को माता-पिता और अपने भाई बहनों के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने की विशेष जरूरत रहेंगी। आज का दिन प्रेम संबंधों के लिए काफी अनुकूल रहेंगे। आप अपने सुख साधनों के स्तर में बढ़ोतरी कर सकते हैं और निजी और व्यावसायिक क्षेत्र में भी आप अनुकूल परिणामों की प्राप्ति कर सकते हैं। आपको आपके दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन करने के बेहतरीन मौके भी प्राप्त होंगे। यह समय आपके जीवन में नई खुशियों की बहार लेकर आने वाला है। जो लोग अविवाहित हैं, अविवाहितों को विवाह का प्रस्ताव प्राप्त हो सकता है। विवाह के मार्ग में आ रही बाधाएं दूर हो सकती हैं तथा आपको सुयोग वर या वधू प्राप्त हो सकता है। आप अपने जीवन को काफी सदाचारी बना सकते हैं, काफी अच्छा बना सकते हैं तथा प्रेम के पाने के चक्कर में आप बेवकूफ न बने। आपको किसी पर भी बेवजह शक या फिर संदेह करने से भी बचने होंगे तथा बेवजह किसी पर भी आप भरोसा न करें, अन्यथा लेने के देने पड़ सकते हैं और आप बड़ी मुसीबतों में भी पड़ सकते हैं। बेहतर होगा आपको अपने सभी कार्यों को अपने सोच, अपने समझदारी और अपने विवेक से कार्य करने की जरूरत रहेगी। प्रतियोगिताओं, परीक्षाओं में हिस्सा लेने वालों के लिए यह दिन मिश्रित परिणाम दायक हो सकता है। व्यवसायिक कार्यों में आपको कुछ अनावश्यक तनाव भी उत्पन्न हो सकते हैं। व्यवसाय करने वालों को थोड़ी बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, परंतु आप अपने बुद्धि, विवास, विवेक और विकास के जरिए आप काफी ज्यादा सफल होंगे। किसी भी प्रकार के व्यापारिक निर्णय जिसमें कि आर्थिक जोखिम शामिल हो, उसके लिए आपका समय उपयुक्त नहीं रहेगा। प्यार करने वालों के लिए यह समय काफी उपयोगी रहेगा, काफी सहयोगी बना रहेगा। आपके सुख साधनों के स्तर में बढ़ोतरी होगी।
Tula rashi वाले जातकों के सारे सपने साकार होने वाले हैं। आपको आवेश में आकर किसी भी प्रकार का कोई निर्णय नहीं लेने होंगे। आप अपने सोच, अपने विचार करके अपने सभी सपनों को पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। आपका यह दिन आपके लिए काफ़ी उपयोगी बना रहेगा। आपके सुख साधनों में बढ़ोतरी होंगी तथा आप अपने वैवाहिक जीवन को काफ़ी मधुर बना सकते हैं और अपने सुख साधनों के स्तर में बढ़ोतरी कर सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय कर्ज लेना या कर्ज देना tula rashi वाले जातकों के लिए परेशानियों को पैदा कर सकता है, इसलिए कर्ज लेन देन से भी आपको सतर्क रहने की विशेष जरूरत रहेंगी। आप कर्ज ना लें, न ही कर्ज आपको देना है। मित्रों, जो लोग व्यापारी वर्ग के जातक हैं, व्यवसायी हैं, रोजगार करने वाले हैं, वे लोग अपने व्यवसाय के क्षेत्र में अपने हिस्सेदारी का पूरा फायदा उठा सकते हैं और वे अपने कामों को सहजतापूर्वक पूरा कर सकते हैं। मित्रों, प्यार करने वालों के लिए यह समय काफ़ी अच्छे रहेंगे। आपको बताना चाहेंगे कि आज के दिन tula rashi वाले जातकों को अनावश्यक क्रोध से बचना काफ़ी श्रेयकर साबित होंगे। हालांकि इस दौरान आपको आर्थिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है, जिनके कारण आपको क्रोध भी उत्पन्न हो सकते हैं, परंतु क्रोध से किसी भी समस्याओं का समाधान निकालना और भी अधिक कठिन होता है, इसलिए आप लोगों को थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। आप अपने क्रोध पर संयम रखें तथा सुदूर यात्राओं का योग बहुत प्रबल रहेगा, जिनमें आपको खट्टे मीठे दोनों तरह के अनुभव प्राप्त हो सकते हैं। संतान की ओर से आपको चिंताएं हो सकती हैं। आर्थिक मामलों में आपका समय लगातार प्रतिकूल बना हुआ रहेगा, अतः अत्यधिक सावधानी बरतें और किसी के बहकावे में आकर कुछ बड़े और असंगत फैसले भी आप न करें। आपको अपने परिणामों को सकारात्मक बनाए रखने की जरूरत रहेगी। आपको किसी ऐसे प्रोजेक्ट से अप्रत्याशित लाभ मिलेगा जो आपके दिल के काफी करीब रहेंगी। आपकी वित्तीय स्थितियों में अवश्य सुधार होंगे तथा आप अपने ऋण पर दिए गए पैसे भी जल्दी ही वसूल कर सकते हैं। आप अपने उधार दिए पैसे भी प्राप्त कर सकते हैं। उच्च अध्ययन के लिए प्रयासरत छात्रों को वांछित परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे, बशर्ते आप अपने प्रयास को कड़ी मेहनत के साथ जारी अवश्य रखें। आपको अपने प्रयासों को पूरा करने की विशेष जरूरत रहेंगी। व्यवसायिक कुछ सकारात्मक निर्णय ले पाने में काफी सक्षम होंगे। व्यापार व्यवसाय करने वालों को अनुकूल परिणामों की प्राप्ति होंगी। यदि आपके पास कुछ विदेशी संपर्क हैं तो ऐसे मजबूत संकेत हैं कि यात्राएं भी सफल हो सकती हैं। पारिवारिक जीवन भी आपका शुभ बना रहेगा। Tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन साथी के साथ आनंदमय समय व्यतीत कर सकते हैं। आज का दिन उपलब्धियों से भरा रहेगा। आप अपनी महत्वाकांक्षाई योजनाओं को अंतिम रूप देने में काफी सक्षम होंगे। रुके हुए कामों में भी प्रगति प्राप्त कर सकते हैं। आपको परिणाम संतोषजनक प्राप्त होंगे। आप लाभ प्राप्त करने में आप कला और साहित्य की ओर आकर्षित हो सकते हैं तथा जो लोग इन क्षेत्रों से जुड़े हैं उन्हें अपने कामकाज के लिए सहारा मिल सकती हैं, उनकी छवि भी बढ़ सकती हैं। आज के दिन यात्राएं संभव होंगी जो लाभकारी रहेंगी। आय के नए रास्ते भी खुलने वाले हैं। एक परिवार के साथ आप किसी मनोरंजक स्थल पर घूमने जा सकते हैं। इस समय आप अपनी कार्यशैली में नया प्रयोग कर सकते हैं। आपके कामकाजों की, आपके कार्यों को प्रशंसा अवश्य प्राप्त होंगी। आपके काम अवश्य सफल होंगे, किंतु आपको थोड़ी सी सावधानी बरतनी जरूरी रहेंगी। आपके सामने कुछ अनावश्यक खर्चे भी सामने आ सकते हैं। आज आप धर्म या समाज से जुड़ा कोई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं। इसी बीच आपको सप्ताह के मध्य भाग में बेकार की यात्राओं से भी बचे रहने की जरूरत रहेंगी। आप अपने घर परिवार का ख्याल रखें। स्त्री वर्ग से आपको पूर्ण सहयोग अवश्य प्राप्त होंगी। व्यावसायिक दृष्टिकोण से आज का दिन काफी शुभ रहेगा। नौकरी पेशा वाले जातकों को तरक्की मिल सकती है या फिर वेतन में बढ़ोतरी हो सकती है। आपको वांछित परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे। व्यवसाय और उद्योग करने वालों को अच्छी सफलता हासिल होंगी। मित्रों, tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि यह समय आपके लिए काफी सहयोगी रहेगा, काफी आकर्षक और काफी उन्नतिदायक हो सकता है। आपके जीवन में आप काफी ज्यादा प्रयत्न कर सकते हैं। प्रयत्नशील कार्य को करना tula rashi वाले जातकों के लिए आज का दिन काफी शुभ और काफी लाभकारी बना सकता है। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां।